दीपिका ककड शोईब से शादी के लिए बन गई थी फैजा वाइरल हुआ निकाह का कार्ड टीवी सीरियल ससुराल सिमरका से लोगों का दिल जीतने वाली दीपिका ककड सोशल मीडिया पर एक्टिव रहती हैं और वो टीवी से दूर होने के बावजूद अपने फैंस के दिलों के बिलकुल करीब हैं दीपिका और शोईब ने साल 2017 में शादी की थी और उसके बाद से ये कपल एक साथ अच्छा वक्त बिता रहा है और ये टीवी की मशुहूर जूडियों में से एक बना हुआ है दीपिका और शोईब की अगर बात की जाए तो दोनों अपने फैंस के साथ अच्छा खासा वक्त बिताते हैं दरसल व्लॉगिंग के माध्यम से ये फैंस के बिलकुल करीब बने रहते हैं हाल ही में शोईब ने दीपिका की प्रेग्नेंसी की अनॉंस्मेंट भी की थी और ये दोनों जल्द ही पैरिंट्स बनने वाले हैं इस समय दीपिका ककड की शादी का कार्ड वाइरिल हो रहा है दरसल शादी के समय दीपिका का नाम बदला गया था और वो फैजा बन गई थी हलाकि उस समय ही ये क्लियर कर दिया गया था कि ये सिर्फ शादी के इंविटेशन के लिए नाम बदला गया है हमेशा उनका नाम दीपिका ही रहेगा लेकिन इस समय निकाह का वो कार्ड सोशल मीडिया पर तेजी से वाइरल हो रहा है और इस पर धेर सारे कमेंट्स भी आ रहे हैं शोई विबराहिम की अगर बात की जाए तो वो इस समय टीवी सीरियल अजुनी में एहम भूमी का निभाते दिखाई दे रहे हैं टीवी और इंटर्टेन्मेंट से जुड़े इसी तरह की खबरें लगातार पाने के लिए आप जुड़े रहे हमारे चैनल से और अपनी प्रतिक्रिया कमेंट्स के जरीए हम तक जरूर पहुंचाएं